हेलो गाइस वेलकम तो ड्राइफूट वर्ड देखे गाइस बदाम का एजिंग पैचानने के लिए बहुत सिंपल तरीका है अब यह बदाम दिखने में अच्छा है साइज भी बड़ा है लेकिन इस बदाम में एक प्रॉब्लेम है दोस्तों अब यह बदाम देखिए इसका साइज छोटा है लेकिन आप इन दोनों को कंपेर करेंगे तो आपको यह वाला बदाम का कलर ज्यादा ब्राइट दिखेगा क्योंकि यह इस साल का माल है जब भी बदाम फ्रेश होता है वो ज्यादा ब्राइट आता है और बदाम जैसे एज हो वो उसका कलर डाउन होते जाता है कलर डार्क होती है बदाम डाक होते जाती है तो डारकर बदाम खाने से बचिए कभी भी लाइटर शेट का बदाम लेजिए वो फ्रेश रहेगा आपको मिठा साईगी खाने में भी मज़ा आएगा थैंक यू